देश में लोकतंत्र का गला कैसे घोटा जा रहा है। देश की संसद महज ईंट, पत्थर, सीमेंट और सरिये से बनी हुई कोई इमारत नहीं है, बट बल्कि देश के करोड़ों देशवासियों के भावनाओं, अपेक्षाओं, आकांक्षाओं की इमारत है, जहां देश की बुनियादी मुद्दों की चर्चा होनी चाहिए कि देश की प्रथम नागरिक का इस तरह का सम्मान हो रहा है। जब राष्ट्रपति पद पर चुनाव होता था और ये लोग उम्मीदवार बनाते थे तो रामनाथ कोविंद जी हों या महामहिम अभी की वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी, उनकी जाति बताते थे, उसकी चुनावी मार्केटिंग करते थे। लेकिन अब जब सही में उनको सम्मान देने का मौका आया है, तब प्रधानमंत्री जी और पूरी भारतीय जनता पार्टी इसी चीज में लगी हुई है कि कैसे इनको पॉलिटिकल टीआरपी मिल सके, कि देश के राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति का अपमान क्यों हो रहा है। इस बाबत वो लोग कुछ नहीं बोल रहे, लेकिन बड़ी बड़ी बातें कही जा रही हैं।
वो लोग ये भी बात को रखे कि इस चालीस मतलब जो 2024 का चुनाव आएगा उसमें 400 पार मोदी, फिर से ये भी बात।
देखिएगा डेढ़ सौ के अंदर उनका आंकड़ा सिमट जाएगा और उन्हें इस बात का पूरा आभास है, तभी वो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं ताकि
नए संसद भवन बनकर तैयार हो गया। विपक्षी एकता जो है, विपक्षी दल जो है वो उसका विरोध कर रहा है, कह रहा है कि एक दलित समाज से आती है जो कि राष्ट्रपति है, उनको उनसे नहीं कराया जा रहा है और नरेंद्र मोदी जी के कर कमलों द्वारा इसका उद्घाटन होगा, जिसके लेकर के कल JDU के सभी नेता जो है अंबेडकर मूर्ति के सामने बैठेंगे। इसको लेकर के बात करने के लिए अभी हमारे साथ JDU के प्रदेश प्रवक्ता अभिषेक झा हैं, इनसे हम बात करेंगे। कल आप लोग बैठने जा रहे हैं अंबेडकर मूर्ति के साथ, क्यों?
देखिए, पार्टी ने यह फैसला लिया है और लगातार आप लोग देख रहे हैं कि देश में लोकतंत्र का गला कैसे घोटा जा रहा है। देश की संसद महज ईंट, पत्थर, सीमेंट और सरिये से बनी हुई कोई इमारत नहीं है, बट बल्कि देश के करोड़ों देशवासियों के भावनाओं, अपेक्षाओं, आकांक्षाओं की इमारत है, जहां देश की बुनियादी मुद्दों की चर्चा होनी चाहिए। लेकिन जिस तरह की पद्धति लगातार देखी जा रही है देश के राजनीतिक हालातों में, उसमें यह बहुत खतरनाक है कि देश की प्रथम नागरिक का इस तरह का सम्मान हो रहा है। जब राष्ट्रपति पद पर चुनाव होता था और ये लोग उम्मीदवार बनाते थे तो रामनाथ कोविंद जी हों या महामहिम अभी की वर्तमान राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी, उनकी जाति बताते थे, उसकी चुनावी मार्केटिंग करते थे। लेकिन अब जब सही में उनको सम्मान देने का मौका आया है, तब प्रधानमंत्री जी और पूरी भारतीय जनता पार्टी इसी चीज में लगी हुई है कि कैसे इनको पॉलिटिकल टीआरपी मिल सके, इनकी वाहवाही हो सके और देश के सर्वोच्च पद पर बैठे हुए देश के प्रथम नागरिक का अपमान ही क्यों ना हो जाए। तो सभी पार्टियों ने, आप जानते हैं कि फैसला लिया है कि इस समारोह में शामिल नहीं होंगे और कल जब यह कार्यक्रम हो रहा होगा तो हम लोग पटना में हमारी पूरी पार्टी यह तय किया गया है कि संविधान निर्माता, संविधान से ही पूरा देश चलता है, उनकी प्रतिमा के नीचे बैठकर हम लोग अनशन करेंगे।
जब विधानसभा का यहाँ पे विस्तार किया गया था तो उस समय आप लोग भी नहीं खोजे थे, विपक्ष का नाम नहीं वहाँ पे लिखा था, ऐसा आरोप लगा रहा है BJP.
देखिए, किसी भी सदन के अंदर कोई विस्तारित भवन हो, कोई अन्य ढांचा हो, हो सकता है उसका लोकार्पण या उद्घाटन संबंधित प्रदेश के मुख्यमंत्री करते या स्पीकर करते, लेकिन आप किसी भी कीमत पर किसी विस्तारित भवन को देश की संसद से कंपेयर नहीं कर सकते ना। देश की संसद लोकतंत्र का मंदिर है, भारत के लिए सर्वोच्च सम्मान का वो जगह है, और उस जगह पे अगर आप इस तरह से कर रहे हैं तो देश की जनता इसको अच्छे से समझ रही है।
कल वो लोग मौन धारण करने के लिए गए थे और वो बता रहे थे कि जब हम पहुंचे तो वहाँ पे पुलिस छावनी पूरी तरह से विधानसभा।
ये सब पॉलिटिकल नौटंकी है। अरे उन्हें सवाल पूछना चाहिए देश के नागरिक होने के नाते कि देश के राष्ट्रपति का, उपराष्ट्रपति का अपमान क्यों हो रहा है। इस बाबत वो लोग कुछ नहीं बोल रहे, लेकिन बड़ी बड़ी बातें कही जा रही है।
वो लोग ये भी बात को रखे कि चालीस मतलब जो 2024 का चुनाव आएगा उसमें 400 पार मोदी, फिर से ये भी बात।
देखिएगा, डेढ़ सौ के अंदर उनका आंकड़ा सिमट जाएगा और उन्हें इस बात का पूरा आभास है, तभी वो लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं ताकि उनके जो कार्यकर्ता है उनसे इंटैक्ट रहे।
क्या फिर इस बार जो आप लोग संसद भवन का उद्घाटन होने वाला है उसका बहिष्कार करिएगा?
तय हो चुका है। हमारे साथ साथ अन्य बहुत सारी विपक्षी पार्टियां हैं जो लोगों ने इस कार्यक्रम का आयोजन का बहिष्कार किया है।
कांग्रेस पार्टी है ना, कांग्रेस भी करेगी।
हाँ ठीक है, हमने तो कहा है बहुत सारी विपक्षी पार्टियां हैं, कांग्रेस पार्टी भी है।
तो आप अब देश सुन रहे थे हमारे साथ अभी प्रदेश प्रवक्ता अब अभिषेक झा थे, इन्होंने साफ तौर पर बता दिया कि जो संसद भवन बन रही है इसका हम लोग बहिष्कार करेंगे और कल अंबेडकर मूर्ति जो कि हाईकोर्ट के पास है वहाँ पे ये लोग बैठेंगे। फिलहाल आप Janta Junction देख रहे थे, मेरा नाम ऋषि है।